अपने मोबाइल पर रेड बटन को क्लिक कर गए मुझे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकम को प्रेस करना बिल्कुल मत बुलिए मेरे आने वाले लेटिस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए आज मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ इस दार रच्छा बंदन में अपने हाथों से अपने भाईयों के लिए ये मिठाई बना कर खिलाए और ये बहुत ही इजली बन जाती है इसमें इसे बनाने में 10 मिनिट का वक्त लगता है और आ प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है जादा से जादा शेयर कीजिएगा तो चलिए की चनल चलते है और बताते हैं कैसे बनती है नारियों की लगता है तो देखें यह हमारी कोकोनेट लड्डू बनकर रेडी हो गई है तो आप भी इसे बनाना चाहते है ना बहुत इजी रेसिपी है जरूर बनाएए आपके घरने यदि कोई तेवार हो या कोई पाटी हो तो आप उसमें बनाकर इसे सर्फ कर सकते हैं बहुत जल्दी बनती है जरूर बनाएए देखें मैंने इस पर पिस्ते लगाए हैं इसकी खुबसूरती पढ़ाने के लिए यह बिलकुल आप सनल है यदि आप चाहें तो नहीं भी लगा सकते हैं लेकिन यह टेस्ट वाजी बहुत ही अच्छी आई यह तो यह लड्डू यदि आप बनाना चाहते हैं तो मेरी रेसिपी को स्टार्टिंग सेलेकेंग तक जरूर फॉलो कीजिएगा ताकि कुछ टीप्स और ट्रीक से इस तरह के लड्डू बनाने के लिए जिसे फॉलो करके आप भी इस तरह का लड्डू बहुत ही इजीली बना सकते हैं तो चलिए मैं आपको दिखा जती ह क्युक्त इस तरह से यह नारियल की लड्डू मैंने बनाए हैं तो देखिए नारियल लड्डू बनाने के लिए एक पैं हमने ले लिया है और गैस का फ्लेम हमने मीडियम टू लो रखाए इसमें क्या करेंगे यह 2 टीश्पूल हम घी डालेंगे देशिगी देखिए यह मे दो कप नारियल का बुरादा यानि कि पाउडर कोकोनेट हमने लिया है यह बाजार में आपको इजिली मिल जाती है आप चाहे तो कच्छे नारियल का भी उसकर सकते हैं लेकिन यह बहुत भी क्विक रेसिपी में आपको बता रहे हैं हूँ तो आप किसी भी तेवार में इसे ट्राइ किजे बनाएए बहुत जल्दी बनती है आपके घर में कोई गेस्ट आए तभी आप बना कर या पाटी हो बड़े हो किसी में भी आप इसे ट्राइ कर सकते हैं कोई तेवार में भी फटाफट इसे आप बना सकते हैं तो ये दो कफ आमने नारियल का पॉडर लिया है घी हमारी मेल्ट हो गई है इसमें डाल देंगे हम ये पॉडर गैस का ख्लेम हमें बिल्कुल मीडियम तो लो ही रखना है और इसे हम थोड़ा सा इस तरह से भून लेते हैं इसे लगता चलाते हुए हमने भूनना है थोड़ा सा इसे हम भून लेते है तो देखिए थोड़ा सा हमने इसे भून लिया है कम से कम एक मिनट इसे हमने हलका सा लगता चलाते हुए medium to low flame पर भूण लिया है अब देख सकते हैं हलका सा इसका कलर चेंज हो गया है अब हम क्या करेंगे इसमें हम दाल देंगे ये हाप का मिल्क दूद्ध दाल देगे और इसे दूद के साथ इस तरह से मिक्स कर लेकर हो दूद्स के साथ इसे मिक्स कर लिया है मैंने दूद के यूज इसमें कम किया क्योंकि मैं इसमें कंडेंस में यूज कर रही हूँ यदि आप सिर्ट दूद्स से बना रहा है तो 2-0 CUP NARIEL के बुरा दे में DECINATED COCONAT इसमें आपको 2 CUP में 1 CUP अपो दूद्स अब क्या करेंगा इसमें हाफ कप यह पीछी हई हूँ हाफ कर रही हूँ और मैं चीनी का भी कम यूज करी हैं क्योंकि चीनी रहती है वो मीठा रहता है इसलिए मैं चीनी का कम यूज करी हूँ तो खॉफ खॉफ मैंने पॉडर शुगर डाला है आप चाहें तो — नौर्मल सुगर भी डाल सकते हैं ield देते हैं और इससे अwegen अची तरह से इस तरह से मिक्स कर लेते हैं तो देखें चीनी हमारी-मंक होन्ने लगी है अभ हम डाल देंग इसमें गैस का प्लेंग में बिल्कुल low to medium ही रखना है यह वन टी स्पून इलाची पॉटर है इसे डाल रखते हैं और बन फॉब करप में यह कंडेंस मिल्क यूज़ कर रहे हूं यह बिल्कुल उप्सनर है यदि आप चाहें तो यूज़ करना तो सिर्दूत से ही बना सकते हैं लेक पका लेते हैं जब इसी तरह से low to medium फ्लेंपार हम इसे ऐसे पका लेते हैं जैसे यह पूरी तरह से पैन से अलग होने लगे तो हम इसे निकाल लेंगे यह बहुत जल्दी बनने वाली मिठाई की रेसिपी है फ्रैंट साथे बट्राई जरू किज़ेगा बहुत ही अच्छी असा पाई आरह बडेते हैं नवीय को इसे पका लेते हैं जैसे की लड़ू हमारी अच्छी तरह से बंजा थोड़ा सा इस तरह से और तो नहसे छोडने लगे फ्रैंट साटेस काई इसा ंता लेते हैं और इसे घंशी घंट है हें सेही ज्यादा अच्छाओ बनेगा क्योंकि यह नीचे दिलकुल भी नहींडी चिपती है पन्हेच की ख़्षाम की मेरी की ठाध़की करों एंप यह था है इसे मेरी दें चीज़ाई मेरी के तो यह चला है तो अब हम क्या करेंगे इसे एक बोल में ट्रांसफर कर लेंगे और हलका सा इसे ठंडा होने देंगे उसके बाद पूरी तरह ठंडा नहीं होने देंगे क्योंकि पूरी तरह यह ठंडी हो जाएगी तो लड़ू हमें बनाना मुस्किल हो जाएगा तो थोड़ा सा वर्म हो जा डट्डोoup हमारे नहीं बनेंगे तो हरा सा गर्म रहे जितने आपके हाथ में सहं हो हलका हरा गर्म रहेगा तभी इसके लटड New बनाएंगे तो हरा इसे थंड हो जाने देते हैं और फिर हम इसके लट्डोबनाएंगे तो देखिए ये हमारी ठंडी हो गई है हलकी गर्म है तब हम क्या करेंगे हाथों में थोड़ी सी घी लगा लेंगे इस तरह से शीखने कर लेते हैं और एक छोटा रोज जिस तरह का आपको लड्डू बनाना हो इस तरह से हम इसे हलके हाथों से इस तरह से शेप देंगे स्टार्टिंग में थोड़ी सी ये इस टाइप किराएगी क्योंकि अभी ये हलकी गर्म है उसके बाद ये जैसे इसे ठंडी होगी ये सेट हो जाएगी करेंगे इसे ये जो ड्राइ कोकोनेट हमने लिया है इसमें हम इसे देखिए इस तरह से हम इस पर थोड़ी थोड़ी ये ड्राइ कोकोनेट इस तरह से लगा देंगे वाव देख सकते हैं फ्रेंट्स कितनी अच्छी बनकर हमारी ये लड्डू रेडी हो गई है थोड़ा सा तो देखिए इसी तरह से हम सारे लड़ू को बना लेंगे इस तरह से थोड़ा सा फ्रेस कीजिए हलका गर्म है अभी ये पहले हलके हातों से तोनों हाते इलियों के बीच में इस तरह से करेंगे फिर इस तरह से हातों में थोड़ी घी लगा लेज़े आपको जिस साइज के लड़ू बनाने बना सकते हैं अप नहीं भी लगाएंगे तो भी ये खाने में स्वाद अच्छा ही होगा लेकिन ये थोड़ी शी ड्राइए लगा देन से इसकी खुबसूरती में चाचान लग ज इस तरह से रेडी कर लेते हैं तो देखिए इस तरह से हमने बहुत ईजली नारियल के लड़ू बना लिये हैं और दो कप नारियल पाउडर में हमारा 21 लड़ू बनकर रेडी हुआ है आप यदि और छोटी साइज का बनाएंगे तो और छोटा भी बन सकता है ये थोड़ी स इसे फ्रीज में रख जाएंगे तो ये हाड हो जाएगे तो फ्रीज में मत रखेंगे आप या से फार दिन आराम से खा सकते ये खराब नहीं होगी तो आप इसे बनाएं ट्राइ किजए और अपनी फीड़ू जरूर दीज़िएगा इस तरह से आप चाहें तो इसकी कुछ बढ़ाने के लिए ऐसे एक एक पिस्ता इसके उपर इस तरह से सजा सकते हैं आप देख सकते हैं कितनी खूसुरत लग रहे हैं लेकिन ये बिल्कुल ऑप्शनल है ये सिर्फ सजावट के लिए हैं मुझे वीडियो बनाना इसलिए मैं सजा रही हूं आप ऐसे भी इसे बनाईए और अपनी फीडबैक देना बिल्कुल मत बुलिएगा और प्लीज मेरी वीडियो यदि आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक जरू कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और मेरी चैनल को यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिएगा इसे बनाईए और अपनी फीडबैक मुझे जरू दीजिए कमेंट सक्षन में जाके जरू बताईए आपके कमेंट के जवाब देने मुझे बहुत ही अच्छा लगता है तो चलिए इसे बनाईए तो थैंक्यू मेरी वीडियो को देखने के लिए आप जरू इसे बनाकर मुझे बताईएगा जरू थैंक्यू फ्रैंट्स